Good morning students. Last lecture में हमने देखा था कि कैसे सर्कुलर मोशन होता है या तो कर्व्ड मोशन होता है, उसे हम कैसे मेज़र करेंगे। अब हम आज देखेंगे कि कितने टाइप के मोशंस होते हैं, क्या उसमें चेंजेस होते हैं, उसके बारे में हम देखेंगे। हमने कल मोशन की डेफिनेशन देखी थी that motion is some kind of change in the position of object with time. मतलब कि कोई भी पोजीशन में चेंज होता है टाइम के साथ, दैट इज़ कॉल्ड मोशन. जैसे कि आपने देखा होगा कि इलेक्ट्रिक फ़ैन है, सीविंग मशीन है, उसके बाद जो फ़ैन होता है उसकी ब्लेड्स है, वो सब कुछ एक पर्टिकुलर टाइम पे मूव होती है। सो, उसे हम कौन सा मोशन कहेंगे? तो हम अब टाइप ऑफ मोशन पढ़ेंगे, उसमें ये सब डिटेल में आएगा। फर्स्ट इज रेक्टिलीनियर मोशन. अब रेक्टिलीनियर मोशन क्या होता है? तो सबने ये देखा होगा कि जो सोल्जर होते हैं उनका परेड होता है, फिर जो व्हीकल्स होते हैं वो स्ट्रेट पाथ पे चलते हैं, देन रेस होती है उसमें भी स्ट्रेट पाथ होता है। सो, सब लोग जो मूवमेंट करते हैं, कोई भी अगर मूवमेंट होता है उसमें स्ट्रेट, यहाँ से स्ट्रेट अगर कोई भी चीज़ जाती है, that is rectilinear motion. Linear यानी स्ट्रेट, स्ट्रेट मोशन। इसमें भी one place to another place जाते हैं, बट उसका जो पाथवे होता है वो हमेशा स्ट्रेट होता है, इसीलिए उसको रेक्टिलीनियर मोशन कहते हैं। उसके बाद यहाँ पे दूसरा एग्जाम्पल है एक्टिविटी सेवन, जिसमें हमें सर्कुलर मोशन के बारे में बताया है। देखो हमने फर्स्ट पढ़ा दैट इज़ रेक्टिलीनियर, जो स्ट्रेट होता है मोशन। अब है सर्कुलर मोशन। देखो अब सर्कुलर मोशन में क्या होता है कि ये इस तरह से सर्कल में होता है, मतलब फिक्स डिस्टेंस पे रोटेट हो सर, सर्कल के सर्कल के फॉर्म में, that is circular motion. For example अगर आपने देखा हो कि आपने सपोज एक थ्रेड लिया है एंड एक थ्रेड को स्टोन के साथ बांध दिया, उसके बाद आपने उसको रोटेट किया गोल गोल, तो वो एक फिक्स डिस्टेंस पे इस तरह से वो मूव होगा। ये आपका सपोज यहाँ से हैंड है, हैंड से यहाँ से आपने लिया तो ये ये फिक्स डिस्टेंस पे गोल गोल घूमता है। सो, इसे हम क्या कहेंगे, कैसा मोशन कहेंगे, सर्कुलर मोशन। उसके बाद यहाँ फिगर में भी एक एग्जाम्पल दिया है कि जो वेल है, वेल में से पानी लेने के लिए एक सिस्टम है, सभी जगह बकेट लगाई है तो वो हमेशा रोटेट करता है। तो ये किस टाइप का मोशन हुआ? सर्कुलर मोशन। देन और एक एग्जांपल दिया है फ़ैन। फ़ैन में भी जो उसकी ब्लेड्स होती है वो हमेशा सर्कुलर मोशन करती है, मतलब वो हमेशा गोल घूमती है। So that is circular motion. यहाँ पे कोई ऑब्जेक्ट मूव नहीं करता। हमने देखो डेफिनेशन में देखा था कि उसका मूवमेंट होता है कि वन प्लेस से वो अनदर प्लेस पर मूव करता है, बट यहाँ पे सपोज़ ये फ़ैन है तो फ़ैन का कोई मूवमेंट नहीं हो रहा, बट जो इसकी ये ब्लेड दिख रही है, पर्पल से मैं डिनोट कर रही हूँ, ये जो इसकी ब्लेड है वो रोटेट करती है एक मैनर में। सो, इस तरह से ये मूवमेंट होता है, दैट इज़ सर्कुलर मोशन. उसके बाद यहाँ पे टेबल फैन दिया है, तो टेबल फैन में भी सेम है कि उसका सेंटर होता है वो सेम हो जाता है। देखो यहाँ पे ये जो सेंटर है उसका वो फिक्स है, देन इसके जो ये तीन ब्लेड्स हैं वो रोटेट करते हैं। सो, इस तरह से इसका रोटेशन होता है। यहाँ पे सेंटर है वो फिक्स रहता है एंड उसके साइड के जो फैन है वो मूव करते हैं, और इसमें सर्कुलर ही रोटेशन होता है, इसीलिए उसको कैसा मोशन कहेंगे? सर्कुलर मोशन। अब और एक चीज़ है कि अगर कोई भी मोशन हो रहा है तो वो एक फिक्स टाइम पे रिपीट होता है। फिर से सुनो, कोई भी मोशन होता है और वो फिक्स टाइम पे रिपीट होता है तो उसे हम कैसा मोशन कहेंगे? पीरियोडिक मोशन। जैसे कि यहाँ पे आपको पेंडुलम है उसका दिखाया है। अगर मैं उसे सपोज़ ये थ्रेड है और यहाँ पे एक स्टोन है, इसको मैं यहाँ पे ऐसे ऐसे, मतलब ये ऐसे ऐसे इस तरह से मूव होता रहेगा और ये एक फिक्स टाइम पे रिपीट भी होता है। सपोज़ ये अभी यहाँ पे है तो मैंने इसको यहाँ ले गई, देन यहाँ पे, फिर वापस यहाँ, फिर वापस यहाँ, इस तरह से वो मूव होता है एंड एक फिक्स टाइम पे वो अपनी फिर से वही पोजीशन पे आता है, तो उसे हम क्या कहेंगे? पीरियोडिक मोशन। उसके बाद यहाँ पे देखो और एक एग्जांपल दिया है, ये जो बेल है तो बेल में भी सेम यही होता है, आगे पीछे मूव होता है। उसके बाद यहाँ पे हम झूला झूलते हैं, सो उसका भी एग्जाम्पल है, ये भी आगे पीछे होता है एक फिक्स टाइम पे। सो इसे ऐसे सारे मोशन को हम क्या कहेंगे? Periodic motion.
In some cases, an object repeats its, mo- its motion after some time. This type of motion is called periodic motion. Uh, pull the stone to one side with the another hand and let it go. Now the pendulum is in motion. It is example of periodic motion. A branch of tree moving to and fro, motion of child on a swing, string of guitar or membrane of drum being played are all example of periodic motion. देखो यहाँ पे ये झूला झूल रहे हैं, देन पेंडुलम का मोशन, उसके बाद गिटार, बेल, तबला, ये सारे एग्जाम्पल कैसे है पीरियोडिक मोशन के। उसके बाद आपने सिविंग मशीन भी देखा होगा। सो, इसमें मूवमेंट कैसा होता है तो आपने आ, देखा हो या नहीं I don't know, पर नीचे एक व्हील होता है एंड ये एक टेबल होता है, यहाँ पे मशीन रखा होता है। मशीन के नीचे यहाँ पे व्हील होता है और ये व्हील को हम घुमाते हैं तो यहाँ जो मशीन होता है वहाँ पे नीडल एक होती है, वो ऊपर नीचे मतलब उसका मूवमेंट होता है, अप डाउन वो मूव करता है। अब जैसे जैसे हम इस व्हील को घुमाएंगे इस तरह से वैसे वैसे ही यहाँ पे जो एक नीडल लगी होती है वो नीडल अप डाउन होती है। सो ये भी एक पीरियोडिक मोशन होता है। किसका? जो नीडल है उसका भी एक पीरियोडिक मोशन होता है एंड जो व्हील है वो सर्कुलर मूव करता है, इसलिए वो सर्कुलर मोशन होता है। अब कई ऐसे मोशन होते हैं जो रेक्टिलीनियर के साथ साथ रोटेशनल मतलब सर्कुलर मोशन भी शो करते हैं। फॉर एग्जाम्पल एक बॉल है, अब मैंने एक बॉल लिया है, सपोज बॉल, उसको मैं, मुझे आगे की साइड मूव करना है तो वो कैसे मूव होगा? पहले तो ये रोटेट होते होते आगे जाएगा, इस तरह से रोटेट होते होते आगे जाएगा। सो ये आगे भी जा रहा है और रोटेट भी हो रहा है। सो इसमें कैसे मोशन होगा? स्ट्रेट एज वेल एज मतलब rectilinear motion as well as circular motion. So इस चैप्टर में हमने uh, तीन टाइप के मोशन देखे। First is rectilinear, that is straight motion होता है। सेकंड इज रोटेशनल या तो सर्कुलर मोशन, मतलब वो सर्कल के फॉर्म में रोटेट होता है। एंड थर्ड इज पीरियोडिक, मतलब कि कोई भी मोशन होता है अगर वो फिक्स टाइम पे रिपीट होता है तो उसे हम पीरियोडिक मोशन कहेंगे। सो, इस चैप्टर में हमने क्या देखा? मेज़रमेंट, सभी एक्टिविटीज़ में मेज़रमेंट देखे, मेज़रमेंट के यूनिट्स देखे, कैसे मेज़र किया जाता है, किस कैसे टाइप के मोशन होते हैं, उसके बारे में हमने पढ़ा। उसके बाद हमने ये भी देखा कि कई मोशन फास्ट होते हैं, कई स्लो होते हैं। जैसे the movement of snail on ground, आपने स्नेल को देखा होगा वो ग्राउंड पे कितना स्लो चलता है। Then butterfly flitting from flower to flower, river flowing, aeroplane flying, moon going around the earth and blood flowing inside our body. ये सारे हैं वो मोशन कैसे है, कई स्लो है कई फास्ट है, बट सभी का मोशन होता है। सो, यहाँ पे चैप्टर कंप्लीट होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे। Thank you.